नमस्कार और स्वागत अरवान दोस्तों का एक बार फिर से स्पोर्स टॉक नेटवर्ग पर आज पहला एक दिवसे अंतराश्ट्रे मैच कहला जाएगा भारत और दक्षिन अफरिका के बीच में और आज हम सुवे सुवे आपके लिए फैंटिसी लीग लेकर भी आगे लेकि तो हमारे पास युबा फॉज है जबकि साथ आफ्रिका की टीम वही है जो कि टी ट्वेंटी फॉर्बेट खेल लेती और हमने उनको चकमा दिया हमने उनको हराया है तो क्या पतावार युबा भी आज के मैच में भी जीत के साथ शुरुआत करने लेकिन आज का मैच खेला जाएगा लखनो में और फेंटसी लीग हमने तयार कर लिये लेकिन उससे पहले आपको बता दे अपने टीम हम दिखाएं मैं और शशांक आपको दिखाएं उससे पहले आप सभी से रिक्वेस है यगर आपने अब तक हमारे टेलिग्राम चैनल को नहीं सब्स्प्राइब कि अब कम सकम हा रहे हैं सीरीज इधर T20 का ODI तो जीत कर रहे वर्ल्लकप में जाएं तो उनकी मजबूर टीम आपर खेल रहे हैं यह भी किसी से कम नहीं है यह भी बिल्कुल में टीम गी तरह खेलते हैं तो उसमें कहीं कोई शंका नहीं है कि एक इंट्रस्टिंग जो है कॉन् आपको लगतार दे रहे हैं तो आप बनर ही हमारे साथ में और जैसा कि अबिशेक निकार टेलिग्राम चैनल जोइन कर ले ही ताकि अगर एन वक्त पर टॉस की बाद कुछ परिवर्टन होता है तो आपको अहां पर हम अब बिल्द कर देते हैं तो आप विशेक टीम हम रिख सकते हैं बाइन तरफ मेरी टीम है और मेरी टीम में मैंने क्विंटन डिको को अपना विकेट कीपर बल्लेबाज चुना हुए है तीन बल्लेबाज मेरे हैं शुमन गिल, शिकरदवन एन यानिमन मलान उसके लामा तीन मेरे ओल्राउंटर हैं शहवाज एहमाद, एडन नजर आ रही है तो ये कप्तान हुग कप्तान ही मेरे सॉलिड हैं शेख माकरम हो केशमाराज तो ये मेरी ग्यारा है जो पॉइंट दिलाएगी मेरे ओल्राउंडर की भूमिका में नजर आएंगे तीनों का रूल बहुत पूशल होने वारा है और इसके लबाद तीन गेन बास मैंने लूंगी सानी एनगीडी को रखा हुआ है इसके लबाद शार दिपक चाहर को रखा हुआ है यानि कि ये तीनों के तीनों expensive हो सकते हैं लेकिन विकेट टेकिंग गेन बास है तो इसलिए मैंने इनको रखावा मेरे जो कप्तान है वो शुमन गिल है और वाइस कैप्टन मैंने लूंगी सानी एनगीडी को बनाया है तो तबाद दोस्तों ने देख लिया होगा कि कि सरी किसे हम दोनों ने टीम बनाई है उमीद कर और फिर से आप तबाद दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे टेलिग्राम चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो वह भी फटा-फट कर लिजे क्योंकि कोई भी अफडेटेड इंफरमेशन आती है तो हम आपको वहाँ पर जाकर पोस्ट कर देते है और लि इसी तरीके से देते रही